हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Allahabad Study में। आज हम आपको जल निगम नगरी में जेई के 145 पदों पर होगी भर्ती, इसके संबंध में जो नोटिस है और जो पेपर में खबर आई है उसको डिटेल से आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू कर देते हैं, देखते हैं कि क्या-क्या इसमें जानकारी दी गई है। ये कह रहा कि नगर विकास विभाग उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग से कराएगा भर्ती। देख कह रहा है कि वर्षों बाद जल निगम नगरी में अवर अभियंता के रिक्त पदों पर भर्ती का फैसला किया गया है। निगम द्वारा फिलहाल 145 पदों पर भर्ती का प्रस्ताव तैयार किया गया है, जिसमें एक सौ उनतीस अवर अभियंता सिविल, 26 अवर अभियंता विद्युत यांत्रिक के हैं। नगर विकास विभाग उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग से इन पदों पर भर्ती कराएगा। इस संबंध में शासन स्तर पर फैसला लेते हुए प्रबंध निदेशक जल निगम को निर्देश भेज दिया गया है। जल निगम के पास मौजूदा समय में स्वच्छ भारत मिशन और अमृत योजना के हजारों करोड़ रुपए का काम है। मौजूदा समय में अवर अभियंताओं की कमी हो गई है। जल निगम प्रबंधन ने इस संबंध में शासन को प्रस्ताव भेजते हुए रिक्त पदों पर भर्ती की अनुमति मांगी थी। शासन स्तर पर बैठक के बाद इन पदों पर भर्ती की अनुमति नहीं, अनुमति दे दी गई है। अवर अभियंताओं की भर्ती उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा कराई जाएगी। इनको बयालीस सौ ग्रेड पे पर वेतन नौ हज़ार तीन सौ से लेकर चौंतीस हज़ार आठ, चौंतीस हज़ार आठ सौ रुपये दिया जाएगा। भर्ती पर आने वाला खर्च जल निगम प्रबंधन द्वारा अपने स्तर से वहन किया जाएगा। तो ये देखिए कि ये तो पेपर में खबर है कि जल निगम में 145 पदों पर जेई की भर्ती आ रही है, जिसमें एक सौ उनतीस पद जेई सिविल के हैं और बाकी 26 पद जो है जेई इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल के हैं। तो अब ये जो भर्ती है इसमें, इसमें जो भर्ती है इसका लिए जो नोटिस है, जो ऑफिशियल नोटिस है वो मैं आपको दिखा देता हूँ कि ऑफिशियल नोटिस क्या है। तो ये देखिए कि ऑफिशियल नोटिस आपको दिखा रहा हूँ मैं। देखिए, ये देखिए महत्वपूर्ण है, तत्काल है, नौ तीन दो हज़ार चौबीस संख्या इसकी है। और अरविंद कुमार जो हैं मुख्य सचिव, प्रबंध निदेशक जल निगम नगरी लखनऊ। तब इसमें देखिए विषय क्या क्या है। करा उत्तर प्रदेश जल निगम में जूनियर इंजीनियर सिविल जूनियर इंजीनियर विद्युत यांत्रिक के रिक्त पदों पर चयन उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा कराए जाने की अनुमति दिए जाने के संबंध में। करा कि कृपया उपयुक्त विषय जल निगम के पत्र संख्या एक फरवरी 2024 का संदर्भ ग्रहण करने का कष्ट करें, जिसके द्वारा जूनियर इंजीनियर सिविल संवर्ग के एक सौ उनतीस पदों एवं जूनियर इंजीनियर विद्युत यांत्रिक संवर्ग के 26 पदों पर अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के माध्यम से भर्ती कराए जाने हेतु शासन स्तर पर अनुमति प्रदान किए जाने का अनुरोध किया गया है। अब फिर कह रहा है, इस संबंध में मुझे यह कहने का आदेश हुआ है कि शासन द्वारा समन्वयक विचारोपरांत उत्तर प्रदेश जल निगम में जूनियर इंजीनियर वेतनमान में एक सौ उनतीस रिक्त पदों, जूनियर इंजीनियर विद्युत यांत्रिक के 26 पदों पर उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के माध्यम से भर्ती कराए जाने की अनुमति निम्नलिखित प्रतिबंधों के अधीन की जाती है। पहली बात है कि उत्तर प्रदेश जल निगम नगरी द्वारा यह सुनिश्चित कर लिया जाएगा कि उक्त भर्ती में कोई विधिक बाधा नहीं है। नंबर दो, उक्त भर्ती के कारण उक्त भर्ती के कारण समस्त व्यवहार उत्तर प्रदेश जल निगम नगरी अपने स्रोतों से वहन किया जाएगा। उपरोक्त प्रकरण के नियमानुसार अग्रेतर कार्रवाई करने के सुनिश्चित करने का कष्ट करें। प्रतिलिपि जो है उत्तर प्रदेश सचिव उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग लखनऊ द्वारा सूचनार्थ है, अरविंद कुमार गिरी अनुच्छेद सचिव द्वारा। तो ये देखिए कि जो अभी तक यूपी ट्रिपल एस सी की भर्ती आने वाली थी जेई 2024 की, वह भर्ती इसीलिए अभी पेंडिंग चल रही है क्योंकि इस भर्ती के लिए अभी 145 पद जल निगम के भी ऐड हो गए हैं। अब कुल मिला के लगभग पहले तो 1300 के करीब पोस्ट थी, अब ये 1600 के प्लस पोस्ट पर जेई 2024 का नोटिफिकेशन आएगा, इसीलिए भर्ती पेंडिंग पड़ रही पड़ी हुई है। और जब भी इसका नोटिफिकेशन इसी महीने में तो आ जाएगा, इसमें Jal Nigam JE के सिविल के एक सौ उनतीस पद और इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल के 26 पदों पर नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा। कुल मिलाकर के 1600 प्लस पदों पर यूपी ट्रिपल एस सी भर्ती कराएगा जेई की, क्योंकि आप देखेंगे 2018 के बाद जेई की कोई भर्ती नहीं आई हुई है। इसी के मद्देनज़र ये देखिए शासनादेश है कि जल निगम नगरी में, यानी जो शहरी जल निगम है, उसके लिए 145 आप देख लीजिए कहाँ लिखा भी हुआ है कि एक सौ उनतीस जूनियर इंजीनियर सिविल के और 26 पद जो है विद्युत और यांत्रिक के।
इतने पदों पर भर्ती का प्रोग्राम बनाया गया है और शासनादेश भेज दिया गया है और जल्द ही कुल मिलाकर के 1600 प्लस पदों पर भर्ती का नोटिफिकेशन आपको यूपी ट्रिपल एस सी के माध्यम से देखने को मिलेगा। सो थैंक यू, धन्यवाद। आप हमारे चैनल सब्सक्राइब करिए, शेयर लाइक करते रहिए। Thank you.